आज के इस वीडियो में हम आपको गुरुग्राम के sheetla mata mandir के बारे में जानकारी देने वाले हैं। यदि आप गुरुग्राम जाने की सोच रहे हैं तो गुरुग्राम में sheetla mata mandir है, जो कि बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर माना जाता है। इस मंदिर में हर साल हजारों लोग sheetla mata के दर्शन के लिए आते हैं। तो चलिए पहले हम आपको sheetla mata के बारे में जानकारी दे देते हैं और फिर उसके बाद गुरुग्राम में स्थित sheetla mata mandir के बारे में जानकारी देंगे। sheetla mata देवी के बारे में जानकारी। शीतला, जिसे शीतल के नाम से भी जाना जाता है, मूल रूप से यह हिंदुओं की देवी हैं, जिनकी पश्चिम बंगाल, उत्तर भारत, बांग्लादेश और नेपाल में पूजा की जाती है। इस देवी को हिंदू पौराणिक कथाओं में चेचक देवी और फुंसी, घावों, रोगों और घोल की देवी भी कहा जाता है। शीतला का अर्थ संस्कृत भाषा में चेचक होता है और यही कारण है कि हिंदुओं द्वारा शीतला की पूजा एक देवी के रूप में की जाती है, जो रोग को दूर करने की शक्ति रखती है। इस देवी के अलग-अलग नाम हैं, जिनकी पूजा न केवल हिंदुओं द्वारा बल्कि आदिवासी समुदायों और बौद्धों द्वारा भी की जाती है। sheetla mata को मुख्य रूप से रक्षक के रूप में पूजा जाता है और इसका नाम पौराणिक और तांत्रिक साहित्य में भी मिलता है। ब्राह्मण और साथ ही निचली जातियों के पुजारी वसंत और सर्दियों के शुष्क मौसम के दौरान माता शीतला की पूजा कर सकते हैं। श्री शीतला माता आरती और और शीतला माता अष्टक यह देवी की कुछ पूजाएं और प्रार्थनाएं हैं जिसे आप कर सकते हैं। यह तो थी शीतला माता देवी के बारे में जानकारी। चलिए अब हम आपको गुरुग्राम में स्थित sheetla mata mandir के बारे में जानकारी देते हैं। sheetla mata mandir Gurugram के बारे में जानकारी। sheetla mata mandir Gurugram क्षेत्र के हरियाणा राज्य में स्थित है। इस मंदिर को शक्ति पीठ भी कहा जाता है और इसे हिंदुओं के बीच बहुत पवित्र स्थान माना जाता है। यह मंदिर देश में सबसे महत्वपूर्ण हिंदू तीर्थस्थलों में से एक है और मार्च और अप्रैल के महीनों के दौरान भक्तों की भीड़ से यह मंदिर भर जाता है, जिसे हिंदुओं के बीच चैत्र अवधि कहा जाता है। सप्ताह के सभी दिनों में मंदिर में हमेशा भारी भीड़ रहती है, लेकिन सोमवार दिन को भीड़ बहुत अधिक होती है। इस मंदिर में जुलाई और अगस्त के महीनों के दौरान भीड़ काफी कम होती है, जिसे हिंदुओं में श्रावण काल के रूप में जाना जाता है।
मार्च और अप्रैल के महीनों के दौरान यह मंदिर एक कुंभ मेले की तरह दिखाई देता है, जहां हजारों लोग अपने मुंडन समारोहों और अन्य महत्वपूर्ण और पवित्र समारोहों के लिए आते हैं। इस देवी को देवी दुर्गा का अवतार भी माना जाता है और इस देवी की प्रतिमा का वजन चार किलोग्राम है और यह मूल रूप से सोने की पॉलिश और मिश्रित धातु से बनी हुई है। चेचक से पीड़ित लोग इस मंदिर का दर्शन करने के लिए आते हैं क्योंकि देवी sheetla mata को इस बीमारी को मनुष्य से दूर करने की शक्ति माना जाता है। बहुत से लोग इस देवी के सम्मान में गीत और भजन गाते हुए यहाँ पर रात बिताते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि शादी के बाद सुखी जीवन जीने का आशीर्वाद पाने के लिए कई विवाहित जोड़े भी इस मंदिर में दर्शन करने के लिए आते हैं। यहाँ पर एक मेला भी आयोजित किया जाता है जिसे मसानी मेला कहा जाता है। यह मेला मंदिर के भीतर ही आयोजित किया जाता है और इसमें दुनिया भर से बड़ी संख्या में भक्त शामिल होते हैं। sheetla mata देवी की कहानी क्या है? पौराणिक कथा के अनुसार ऋषि शरद्वान के दो बच्चे थे। ऋषि शरद्वान यह सोचकर परेशान थे कि उनके दो बच्चे उन्हें पूजा में परेशान करेंगे तो उन्हें जंगल में अकेला छोड़ देता है। तब राजा शांतनु, जो कि भीष्म के पिता थे, वह जंगल में दो बच्चों से मिलते हैं और उन्हें ऋषि शरद्वान के बच्चों के रूप में पहचानते हैं क्योंकि बच्चों के पास धनुष और हिरण की खाल होती है। राजा बच्चों को अपने साथ ले जाता है और उनकी अच्छी देखभाल करता है। जब यह बात ऋषि शरद्वान को पता चलती है तो वे आकर अपने बच्चों को राजा से वापस ले लेते हैं। राजा शांतनु द्वारा बच्चों पर की गई दया के कारण ही पुत्र का नाम कृपाचार्य और पुत्री का नाम कृपी रखा गया। कृपी ने द्रोणाचार्य से शादी की, जिन्होंने पांडवों और कौरवों को प्रशिक्षित किया और कृपी को गुरुग्राम में एक तालाब के किनारे बैठाया, जिसे वर्तमान में गुरुग्राम कहा जाता है। यह कृपी की तपस्या थी जिसने उन्हें मां जैसी आकृति बना दिया और उनकी पहचान माता शीतला देवी के रूप में हुई। तो यह थी sheetla mata देवी की कहानी। यदि आप कभी भी गुरुग्राम जाते हैं तो गुरुग्राम में शीतला माता मंदिर के अधिकारियों द्वारा तीर्थयात्रियों को आवास सहायता और आवास भी प्रदान किया जाता है। यहाँ पर कई धर्मशालाएं और यहाँ तक कि मोटल भी हैं जिन्हें एक या दो दिन के लिए किराए पर लिया जा सकता है। माता शीतला देवी का मंदिर सुबह छह बजे खुलता है और शाम को नौ दशमलव तीन शून्य बजे बंद हो जाता है।
सोमवार और गुरुवार को माता के दर्शन के लिए भारी भीड़ रहती है। तीर्थयात्रियों द्वारा यह माना जाता है कि देवी शीतला हिंदू पौराणिक कथाओं में पूजा की जाने वाली सभी देवी देवताओं में सबसे शांत देवी है। sheetla mata देवी मंदिर गुरुग्राम कैसे जाएं? यदि आपको sheetla mata देवी मंदिर गुरुग्राम जाना है तो आप तीन तरीकों से जा सकते हैं। उसके सबसे पहला तरीका हवाई जहाज यात्रा है, दूसरा तरीका रेलवे ट्रेन है और तीसरा तरीका सड़क मार्ग है। यदि आप हवाई जहाज से जाना चाहते हैं तो गुरुग्राम का सबसे निकटतम हवाई अड्डा इंदिरा गांधी राष्ट्रीय हवाई अड्डा दिल्ली है, जो कि गुरुग्राम से 16.8 किलोमीटर दूरी पर है। वहीं यदि आप ट्रेन से जाना चाहते हैं तो गुरुग्राम का सबसे निकटतम railway station Gurugram railway station है, जो कि मंदिर से केवल तीन किलोमीटर दूरी पर है। और वही यदि आप सड़क मार्ग से जाना चाहते हैं तो सबसे निकटतम bus station Gurugram bus stand है, जो कि मंदिर से 2.7 किलोमीटर दूरी पर है। यदि आपको आज का यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ और सोशल मीडिया साइट पर ज़रूर शेयर करें। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें। और प्लीज़ हमें बताएं कि आप किस शहर और देश से हैं, comment करके ज़रूर बताएं।